देश में लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर सियासत में हलचल सी मची हुई है। तमाम राजनीतिक पार्टियों के नेता और मंत्री एक दूसरे पर तीखे हमले करते हुए नजर आ रहे हैं। सियासी गलियारों में पारा हाई है। इस बीच कांग्रेस नेता राहुल गांधी हरियाणा के महेंद्रगढ़ में एक जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान राहुल गांधी ने पीएम मोदी और भाजपा पर जमकर हमला बोला। राहुल ने अग्निवीर योजना को लेकर सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि पीएम मोदी ने भारत के जवानों को मजदूरों जैसा बना दिया है। उन्होंने कहा कि सेना को अग्निवीर योजना नहीं चाहिए, ये पीएमओ द्वारा बनाई गई योजना है। केंद्र में इंडिया गठबंधन की सरकार बनती है तो हम इस योजना को कूड़ेदान में फेंक देंगे। राहुल गांधी ने आगे कहा कि किसानों का कर्ज माफ करने का वादा किया, चार जून को सत्ता में आने पर हम किसानों का कर्ज माफ करेंगे। उन्होंने कहा, हम अगर सत्ता में आते हैं तो कर्जा माफी आयोग लाएंगे। हरियाणा के किसान देश के खेतों में काम करते हैं। मोदी सरकार ने आपका अधिकार छीन लिया और समाप्त कर दिया है। अरबपतियों की मदद के लिए भूमि न्यायाधिकरण विधेयक पर तीन कृषि कानून आए, लेकिन सरकार को पीछे हटना पड़ा। इसके साथ ही राहुल ने पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा कि दो दिन पहले नरेंद्र मोदी ने कहा, अडानी अंबानी टेम्पो में कांग्रेस को पैसा दे रहे हैं। मोदी जी, आपको कैसे पता है कि वो टेम्पो में पैसे दे रहे हैं? और अगर आप ये जानते हैं तो आपने अपने दोस्तों के खिलाफ ईडी, सीबीआई और आईटी द्वारा जांच क्यों नहीं शुरू की? इसके अलावा उन्होंने कहा कि पीएम मोदी की प्रतिष्ठा खत्म हो गई है, गुब्बारा फट गया है। मैं जो चाहता हूं पीएम मोदी के मुंह से बुलवा सकता हूं, मैं उन्हें बोलने के लिए मजबूर कर सकता हूं। मैंने कहा, मोदी जी, आपने 10 साल तक अडानी अंबानी का नाम नहीं लिया, आपको उनका नाम लेना चाहिए।